A, X1, Y1, Z1 B, X2, Y2, Z2 C, X3, Y3, Z3 R, Vertices of Triangle ABC हमें Centroid निकालने है Centered होता कहा है? Centered होता है Point of Intersection of Medium Centroid is what? Point of Intersection of Medium मान नहीं मीडियन बनाया एक मीडियन ये बना लिया और ये ये बना लिया ठीक है दी? को डाउट? ये तीन मीडियन होगे ठीक है? इसके अलावा Centroid जो है डिवाइड करता है मीडियन को इन 2 to 1 रिश्यो किस रिश्यो में? 2 to 1 की रिश्यो में 2 to 1 की रिश्यो में Put out 2 to 1 2 to 1 2 to 1 क्लियर है? मुझे ये Centroid निकालना है तो उसके लिए आपको सबसे पहले डि निकालना पड़ेगा डि इस वाट? मिड पॉंट औफ असी डि एज मिड पॉंट औफ वेश्यो तो डी आप निकालते हैं यूजिंग बिट्रेंट फॉर्मुला क्या होता है वेटा इस प्लस एक्स्टू प्लस एक्स्ट्री अपॉन तो इसके पास सेंट्रोट निकालना है तो अगर सेंट्रोट निकालना है तो इसकें बिकेंडे सेक्षनओ प्लस एक्सट्री यहाँ या डी क्या होता है तो इसे यहां करताने संट यहाँ आरे köई लिएक हो अश्ट्री अपॉन M2 X1 upon M1 plus M2, section formula यहा रहे, so section formula क्या होता है, D निकाल, sorry, center formula यह लगाएंगे, M1 X2 plus M2 X1 upon M1 plus M2, M1 Y2 plus M2 Y1 upon M1 plus M2, और ऐसे लगा है थी, M1 Z2 plus M2 Z1 upon M1 plus M2, यह section formula यही, ठीक है, इसे मैंने M1 लिया, इसे M2 लिया, ठीक है, जो D के coordinate होंगे, जो कि यहां लिखे पड़े हैं मैंने, D को यहां लिखूँ हाँ, अब वहाँ जगहेंगे तो मैं यहां रिकाल करके हैं, ठीक है, तो इसे कह लिए कि आप, X1, Y1, Z1 by formula, और इसको ले लेंगे आप, X2, Y2 और Z2, क्या आता formula, M1 X2 plus, यह फामुला रहा है, M1, यह पूरे X2 हो गया, M1 X, अच्छा, इसे X1 ले तो, मैं यह X2 लेगे, X2, यह X2, Y2 और Z2, यह X1, Y1 हो जाए दोगा, क्योंकि यह M1 है, तो इसके सामने वाला है, X2 होगा, यह M2 है, तो इसके सामने वाला क्या होगा, X4 होगा, clear है, तो formula है क्या है, M1 X2, M1 कितना है मेरा, 2, और X2 यह हो जाएगा, प्लस M21 हो गया, और X1 हमारा क्या है, X1, अब और M1 प्लस M2, ऐसी M1, Y2, क्योंकि टी हमारा यहां पे है, प्लस M2, Y1, clear है, तो M1 कितना है मेरा, 2, Y2 क्या है, जो टी का कोडिनेट है, वो यह है, प्लस 1 इंटो Y1 अपॉन 2 प्लस 1, ऐसी यहां पे तीसा जड़ का निकाल नहीं है, इसको सोल करेंगे, 2 से 2 कड़िया, 2 से 2 कड़िया, यहां पे 2 से 2 कड़िया, कितना है मेरा, X1 प्लस X2 प्लस X3 अपॉन 3, क्या हैगा, X1 प्लस X2 प्लस X3 अपॉन 3, तो जी आएगा अपक इतना, X1 प्लस X2 प्लस X3 अपॉन 3, कॉमा Y1 प्लस Y2 प्लस Y3 अपॉन 3 और Z1 प्लस Z2 प्लस Z3 अपॉन 3, यह हमारा सेंटरोड होता है, सेंटरोड का फॉर्मुला आपने 10 भी पढ़ा था, जाद होगा, इतना पढ़ा था आपने, अब सिर्ट कोर्डिनेट हो रहा है, एक और टोपी आडिस के अंदर इनसेंटर, क्या है यह व्यर्म। यह NC ID में नहीं है, होगा तो एक्जाम्पलर में मिलेगा आपको इनसेंटर निकालने के लिए, अगर आपको कहता है तो ट्रेंगल का इनसेंटर निकालना है, यह पॉन्ट आड़ी X1, Y1, Z1, एक्स तू वाई टू जेट टू एक्स त्री वाई त्री जेट त्री कोड़ा रख इन सेंटर निकाल लेगे लिए मुझे तीनों लेंथ पता हो नहीं थी है अगर आपको इन सेंटर निकालना है तो इन सेंटर आपको निकालना है तो उसके लिए मुझे A, B और C निकालना पड़ेगा वो लिख लेगा दिस्टर बहुना से A आएगा इसके भी निकालना होगा कि B आएगा इसके बीट में और C आएगा इसके बीट में तो इन सेंटर होता है जी A X 1 B X 2 C X 3 अपॉन A प्लस B प्लस C A Y 1 B Y 2 C Y 3 अपॉन A प्लस B प्लस C और तीसा होता है A Z 1 B Z 2 C Z 3 अपॉन A प्लस B प्लस C इन सेंटर होता क्या है इस ट्राइंगल है ट्राइंगल के अंदर जो सरकल बनता है ना उसका जो सेंटर होता है उसे हम बोलते इन सेंटर वो निकलता है परपेंडिकुलर बाइसेक्टर से दो साइड का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर करतों क्या करतों इसका बाइसेक्ट को निकालना यह का कमना इस असमसर निकालने आपको इसके विपयादिशनलोंगा आपकर दिस्क यJames कमलगा यगए यह निकाला यह निकाला इसे एक विपरेंद चिराइगा और apply this form, is that there? triangle का नाम ABC की देखे, अगर P, Q, R है, तो P के सामने वाले को A लेंगे, Q के सामने वाले को B लेंगे, और C के सामने वाले को C ले लेंगे, got it? तो उससे कहा निकल जाएगा? इसे, clear है? इसे note करें लिए लिए से. missliness आप खुट कर लेना, second support है, बागी आपका homework में क्या है कि पूरी missliness करनी है, बागी तो question में आपको बताई चुका हूँ, Monday को copy check करूँ मैं अप लोगा,